Hello friends, welcome to my channel. आज हम बनाएँगे बिल्कुल हलवाई जैसी आलू की ग्रेवी वाली सब्जी और खस्ता वाली कचौड़ी। सबसे पहले हमें बॉइल्ड आलू ले लेना है और एक बड़े से भगोने में इसे रख लेंगे। इसे हम कर लेंगे मैश। एक मैशर की हेल्प से इसे अच्छे से हम करेंगे मैश। आलू अच्छे से उबले होना चाहिए। मैश करने के बाद डाल देंगे ढेर सारा पानी और हल्का सा इसे मैश करके इसको हम रख देंगे साइड में। अब एक इमाम बस्ते में ले लेंगे हम कम से कम 15 से 20 काली मिर्च के दाने और 5-6 ले लेंगे हम लौंग। अब इसे हम क्रश कर लेंगे और एक दरदरा सा पाउडर बना के इसे रख लेंगे अलग से कटोरी में। ये सारे काम हमें पहले से करके रखने हैं। और अब हम ले लेंगे थोड़ी सी हींग। हींग में डाल देंगे थोड़ा सा पानी और इसको भी हम रख लेंगे। ये सारी चीज़ें हमें सब्जी रेडी करने से पहले ही तैयार करके रख लेना है। अब एक कढ़ाई में हम डालेंगे ऑयल। ऑयल थोड़ा सा रेगुलर से ज़्यादा ही डालेंगे क्योंकि इसमें थोड़ा सा ऑयल एक्स्ट्रा रहता है। और डाल देंगे इसमें जीरा। और जीरा जब डार्क ब्राउन हो जाए, अपनी खुशबू देने लगे, तब जो हमने इमाम बस्ते में क्रश किया था काली मिर्च और लौंग का पाउडर, वो हम इसमें डाल देंगे। फ्लेम हम थोड़ा स्लो कर देंगे, फिर डाल देंगे इसमें थोड़ा सा बेसन, लगभग एक से डेढ़ चम्मच। अब इसको हम स्लो फ्लेम में हल्का सा भून लेंगे। जब बेसन अपना कलर चेंज करेगा, हल्का सा ब्राउन हो जाएगा, तब इसमें हम डाल देंगे दो तेज पत्ते। अब इन्हें भी हल्का सा हम सौते कर लेंगे। फिर डाल देंगे इसमें रफली चॉप करी हुई दो से तीन हरी मिर्च। ध्यान रहे साइज थोड़ा सा बड़ा बड़ा होना चाहिए मिर्च का। अब इसे हल्का सा भूनने के बाद डाल देंगे इसमें थोड़ी सी हल्दी। हल्दी बहुत ही थोड़ी सी डालेंगे हम, बहुत ही कम डलती है सब्जी में। और फिर इसमें हम हल्का सा चलाने के बाद डाल देंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। ध्यान रहे फ्लेम यहाँ बिल्कुल स्लो रहे क्योंकि हमारे मसाले बिल्कुल सूखे हैं, इस वजह से जल्दी पक जाएँगे। अब पूरा आलू जो मैश किया था हमने, वो पानी के साथ इसमें पूरा डाल देंगे और इसे हम उबलने देंगे। ये देखिए, अब थोड़ा सा पानी और ऐड कर देंगे। ध्यान रहे पानी इसमें अभी ऐड कर देंगे जितना ऐड करना चाहें आप पतली होने के लिए, वरना अगर बीच में आप चाहें, जब आप पतला करना चाहें तो उसमें गर्म पानी ही ऐड करें, ठंडा पानी बिल्कुल ना ऐड करें। अब ये देखिए इसमें हल्का सा उबाल जब आ जाएगा तो डाल देंगे इसमें नमक। नमक स्वाद अनुसार डाल लें। अब इसको हम थोड़ा सा चला देंगे, फ्लेम को यहाँ पे तेज करके उबाल आने देंगे। ये देखिए इसमें हल्का सा जब उबाल आ जाएगा तो डाल देंगे इसमें धनिया पाउडर लगभग एक से डेढ़ चम्मच। और अब डाल देंगे इसमें गरम मसाला पाउडर लगभग आधी चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा। अब इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे धनिया को और गरम मसाले को।
ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है कि मसाला अगर स्टार्टिंग में नहीं डालेंगे तेल में तो भूनता नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हम धनिया को अगर अभी भी डालेंगे तो सब्ज़ी का टेस्ट उतना ही होगा। अब हम डाल देंगे इसमें कसूरी मेथी हाथ से क्रश करके अच्छे से। अब इसे हमें उबाल आने देना है और कम से कम 30 टू 45 मिनट्स के लिए हमें इसे पकाना है स्लो फ्लेम पे, इसलिए सारे मसाले हमारे अच्छे से भुन जाएंगे। अब वो हींग जो हमने पानी में रखी थी वो भी इसमें डाल के हम इसे अब छोड़ देंगे तकरीबन 30 मिनट्स के लिए पकने के लिए। फ्लेम को आप ध्यान रखें, फ्लेम को लो ही रखें ताकि ये काफ़ी टाइम तक पकती रहे। अब देखिए 20 मिनट्स के बाद कुछ इस तरह से ऑयल जब ऊपर आ जाएगा तब समझिए कि हमारी सब्ज़ी पकने लगी है। अभी ये पूरी तरह से रेडी नहीं है। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा अमचूर पाउडर, लगभग एक चम्मच अमचूर पाउडर ज़रूर डालें इसमें, इसका टेस्ट यही बढ़ाएगा क्योंकि हम इसमें टमाटर और किसी भी तरीके की खट्टी चीज़ इस्तेमाल नहीं कर रहे, इसमें अमचूर ज़रूर डालें। अब देखिए अमचूर के बाद इसको थोड़ी देर हमने फिर पकने दिया है। ये कुछ इस तरह से हल्की सी ग्रेवी थिक होने लगी है। एक तरफ इसको हम पकने देंगे। अब हम खस्ते के लिए मैदा ले लिया है हमने। अब इसमें डाल दिया थोड़ा सा नमक और ऑयल। बहुत ज़्यादा ऑयल हमें नहीं डालना है इसमें क्योंकि खस्ते हमारे बहुत ज़्यादा मोइनी नहीं बनाएंगे ताकि ऑयल जो है अब्जॉर्ब ना कर सके ज़्यादा। ये देखिए कुछ इस तरह से रहेगा आटा हमारा, बहुत ज़्यादा खुसखुस नहीं रहना चाहिए। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी मिलाएंगे और एक सॉफ्ट सा डो बना के तैयार कर लेंगे। बहुत ज़्यादा हार्ड डो नहीं बनाना है। अब आटा हमारा बिल्कुल रेडी है। अब इसमें थोड़ा सा ऑयल डाल के हम इसको सॉफ्ट कर लेंगे और इसके ऊपर एक कपड़ा रख के इसे ढांक के रख देंगे। एक साइड की रख देंगे हम इसको रेस्ट के लिए। अब हम सब्जी देख लेते हैं। अब देखिए 45 मिनट्स के बाद सब्जी के ऊपर ऐसे ऑयल की एक साड़ी सी बन जाएगी। इसका मतलब है हमारी सब्जी बिल्कुल रेडी है। अब इसको रख देंगे। अब हम आटे की छोटी-छोटी सी लोई बना के इसको हम बेल लेंगे। अब देखिए हमें बहुत ज़्यादा पतली सी रोटी नहीं बेलनी है, थोड़ा सा मोटा थोड़ा सा पतला रखेंगे। मीडियम साइज की हम पूड़ी बना लेंगे क्योंकि इसमें फिलिंग हम नहीं बनाएंगे तो ये थोड़ा सा मोटा रहेगा। अगर आप फिलिंग वाली कचौड़ी खाना चाहते हैं तो कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताएं, मैं वो भी जल्दी से जल्दी बना के डालूंगी वीडियो। ये देखिए हमारा ऑयल बिल्कुल हीट हो गया अच्छे से। ध्यान रहे गर्म होना चाहिए ताकि ये ऑब्जर्व ना कर सके ऑयल। जैसे ये थोड़ी सी फ्राई हो जाएंगी फिर हम थोड़ा सा फ्लेम को लो कर देंगे। ये देखिए अब ये सिक गई है बिल्कुल पिंक पिंक सी। अब कर लेते हैं इसकी प्लेटिंग। अगर आपको मेरी videos पसंद आए तो please like share and subscribe my channel. Thank you for watching.